टेर सुन लो धनवान के धरैया।
सिरभर मेरा हर लो भूभार के हरैया।
सिरभर मेरा हर लो भूभार के हरैया।
तूफान उठ रहे हैं प्रतिकूलता के काफी।
तूफान उठ रहे हैं प्रतिकूलता की काफी।
तूफान उठ रहे हैं प्रतिकूलता के काफी।
तूफान उठ रहे हैं प्रतिकूलता की काफी।
आके संभालो राघव मझधार में है नैया।
आके संभालो राघव मझधार में है नैया।
जिसका नहीं है कोई जो पड़ गया अकेला।
उस काल ही है कोई जो पड़ गया अकेला।
उस दीन के सहारे तुम हो भरत के भैया।
उस दीन के सहारे तुम हो भरत के भैया।
उस दीन के सहारे तुम हो भरत के भैया।
इस दीन के सहारे तुम हो भरत के भैया।
सुग्रीव जी बोले कि प्रभु, भगवान बोले कि कोई बात नहीं। राज्य अभिषेक हुआ सुग्रीव जी का और सुग्रीव जी फिर भगवान का कार्य भूले ही गए। लक्ष्मण जी गए फिर नगर में, समझाया। अब तो क्या कहना, आगे बढ़ते हैं वानरों सब लोग, और हनुमान जी उस समुद्र के उस पार जाते हैं। श्री सीता जी की खोज करते हैं हनुमान जी। वापस आते हैं, भगवान कहते हैं सुन कपितो ही उरण में नाही, मैं आपके ऋण को चुका नहीं सकता। और देखिए भगवान श्री राम बहुत ही दयालु, कहते हैं हनुमान जी मैं आपके ऋण को नहीं चुका सकता। सुन कपितो ही उरण में नाही, देखे कर विचार मन माही। अब देखिए, अब आते हैं, पुल बनता है समुद्र पर और श्री राम जी वहां पर लंका के उस पार जाते हैं। बहुत दिनों तक युद्ध चला और लेकिन एक दिन मेघनाथ लक्ष्मण जी को वीर घातनी छाड़ सिसांगी, तेज पुंज लक्ष्मण उर लागी।
वीर घात ने छाड़े सिसाब, तेज पुंज लक्ष्मण और लागी।
वीर घातनी छाड़ सिसागी,
वीर गात ने छाड़े सिसाकी,
गी तेज पुंज लक्ष्मण उर लागे।
तेज पुंज लक्ष्मण और लागी।
अच्छा लक्ष्मण जी वीर हैं। अच्छा वीर को मारने के लिए वीर घातनी शक्ति का ही मेघनाथ ने प्रयोग किया। तेज पुंज लक्ष्मण और लागे। और देखिए एक बार चर्चा हो रही थी कि कौन बड़ा भागी कौन है, भाग्यशाली कौन है। तो जटायु जी बोले कि हम भाग्यशाली हैं। क्यों? कहा कि हमें भगवंत की गोद मिली, हमें भगवंत की गोद मिली, इसीलिए हम भाग्यशाली हैं। तो जटायु का भाई संपाति बोले नहीं नहीं हम भाग्यशाली हैं, हमें संत की गोद मिली। मुनि एक नाम चंद्रमा ओही, हमें संत की गोद मिली। लक्ष्मण जी बोले ना तुम बड़ा भागी ना, हाँ ना ये ना संपाति ना जटायु। तो कहा बड़भागी कौन? लक्ष्मण जी बोले सबसे बड़े बड़भागी तो हम हैं। क्यों? कहा हमें संत की भी गोद मिली और भगवंत की भी गोद मिली। कब? कहा जब हमें मेघनाथ की शक्ति मिली तो हनुमान जी ने हमें अपनी गोद में उठा लिया। और हनुमान जी कौन? अब मोहि भा भरोस हनुमंता, बिनु हरि कृपा मिलहि नहीं संता। तो हनुमान जी ने अपनी गोद में उठाकर मुझे भगवान की गोद में डाल दिया, इसीलिए मुझे अपनी अपने लिए श्री हनुमान जी की गोद भी मिली, और मतलब संत की गोद और भगवंत की गोद। सुखैन वैद्य को बुलाया। अच्छा तो किसी ने कहा कि लंका में एक वैद्य सुखैन, लाया कैसे जाए? हनुमान जी बोले मैं लाता हूँ सुखैन को। पूरा घर ही उठा लिया है सुखैन का। कहा अरे केवल सुखैन को बुला लेते, पूरा घर उठाने की क्या जरूरत। वहां जाकर सुखैन वो वैद्य कह सकता था, इलाज का मामला था, अगर हम वैद्य को जगाते तो मोहल्ले वाले भी जाग जाते, चारपाई ले आते। कहा कि वो कह सकता था इलाज का मामला था तो पहले बताते, दवाइयां तो वहीं छूट गई। अरे तो हाँ तो क्या है उसमें?
तो कहने लगे तो कोई बात नहीं, अगर हम अगर वैद्य को जगाते तो क्या पता वैद्य आने के लिए राजी होता कि नहीं होता। तो कोई बोला कि अगर हनुमान जी से कि अगर वैद्य आने के लिए राजी नहीं होता तो दांत टपट के ले आते। वो बोला, हनुमान जी बोले ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, वैद्य को उपचार के लिए बुलाओ, पहले ही उससे झगड़ा कर लियो तो मर्ज की कौन कहे, मरीज ही नहीं बचेगा। और देखो जैसे वैद्य आए मकान के साथ, सदगुरु वैद्य जब जब आते हैं मकान के साथ ही आते हैं। और ये मकान वो मकान नहीं है, हम जिस मकान में रहते हैं वो हमारा मकान थोड़ा ही है, वो तो हमारे मकान का मकान है, हमारे स्तन रूपी मकान का भी मकान है। हाँ, काया कुटिया निराली जमाने भर से, काया कुटिया निराली हो जमाने
जमाने भर से। काया कुटिया निराली जमाने भर से।
दस दरवाजे वाली हो जमाने भर से।
दस दरवाजे वाली जमाने भर से।
ये हमारा जो शरीर है बड़ा अजीब मकान है। सबसे सुंदर आँख की खिड़की,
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 जिसमें पुतली काली हो जमाने भर से।
जिसमें पुतली काली जमाने भर से।
काया कुटिया निराली जमाने भर से।
काया कुटिया निराली जमाने भर से।
आ लेना देना कर करते हैं,
लेना देना कर करते हैं,
लेना देना कर करते हैं, पग चाल चले मत वाली हो जमाने भर से।
लेना
काया कुटिया।
निराली जमाने भर से।
काया, ये बड़ी अजीब काया है। बनाए दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बखरी, बनाए दई मेरे कारीगर सुंदर बखरी, हो बनाए दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बखरी, मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बखरी।
कैसी सुंदर बकरी।
हाँ बखरी ऐसी बनी कि जामे ईट लगी ना लकड़ी, हो बनाए दई मेरे
मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बकरी।
बखरी ऐसी बनी कि जामे ईट लगी ना लकड़ी, हो बनाए दई मेरे
मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बकरी।
नाय दई मेरे का। राजस्थानी ठेका। कैसी सुंदर बखरी हो बना
बनाई दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बकरी।
और बखरी ऐसे ढंग से बनी, हाँ बखरी ऐसे ढंग से बनी के ना चौड़ी ना सकरी, हो बनाए
आई दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बकरी।
कैसी सुंदर बखरी, हो बनाए दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बखरी।
बनाई दई मेरे कारीगर ने कैसी सुंदर बकरी।
अब देखिए, आ पांच कुठरियां दस दरवाजे, पांच कुठरियां दस दरवाजे, इसमें पांच कोठरियां, पांच कुठरियां दस दरवाजे, तीन गुणन से जकरी, हो बनाए दई मेरे।
कारी।